अरजिना नारी चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं पहुत ही कमाल के टिप्स आप लोगों से सेर कर रहे हूं देखे जब हम चावल बनाते हैं न तो एक ग्लास चावल दो ग्लास पानी लेके आप सिंपे करके पकाईए और चारो तरफ एक चमस आप देशी घी कढ़ाई के अगर आपके लिए पानी के लिए प्रस प्रस पानी डाल दीजीएगा उस से आपके चावल बहुत सौप्ट बनेंगे नीचे लगेंगे भी नहीं इस तरह जावल बनाएंगे तो जोब खाएंगे तो गरे में लगेंगे नहीं अगला टिप अमारा है सेज्ञन के पत्धों अगर आपके उमर 50 पर आपके पैरों में दर्द रहते हैं तो ये ऩजन के पतिया हैं आप चाहे थे क्षपा के कखा सकते tu अगला टीप हमारा है इस मोसम में अगर आप में खून के कमी है तो काले चने को रात को भिगो दीजिएगा और सुबह आप एक कोटन का कपड़ा लेके किसी बरतन के अंदर कपड़े को स्प्रेड कर लीजिए उसमें आप चने रख दीजिए और उनको चारू तरब से ढग द आप उनको एक बार लिए इस्तिमाल कर सकते हैं चाहे तो आप आप इनका चाल दो सकते हैं यह कह सकते यह है लिए अच्छे होंते हैं कुन की कम करते हैं अगला ठीप हमारा है कि देखें जब आ लेके आते हें आलो रहे थुला गर्षी आस तरह आपा है जब यह तालू अपने बच्चों को ना खिलाए क्योंकि सेथ के लिए ये बहुत ही आनिकार के होते हैं कहा चाहे तो ये एक धीमा जहर होता है जो अंकुरी तालू ये नहीं है कि आप इनको तोड़ की फैक देंगे अंकुरी और फिर खाएंगे ऐसा बिल्कुल ना करें अगला टीप हमारा है जब भी हम दाल बनाते हैं सामर बनाते हैं तो हम हरग की ये वाली दाल लेते हैं और बनाने से आदा घंटे पहले हम इसको भीगोते हैं बिगोने से क्या होता है कि सामर हमारा भोत ही मिक्स होकी बनता है अच्छा बनता है तो आदे घंटे के लिए हमें दाल को बिगो देना चाहिए और इसमें एक मोटी हमें लाल मसूर के दाल एड़ कर देना चाहिए जिससे हमारा सामर कही गुना टेस्टी बनेगा और बहुत ही अच्छा बनेगा जब भी हम इडली बनाते हैं तो बनाने के बाद सारी इडली को एक बरतन में निकाल के ढखके रखना चाहिए क्योंकि यह सोप्ट रहेंगी उपर से यह बिल्कुल भी सुखेंगी नहीं और खाने से पहले आपको एक काम करना है कि एक बड़ा सा बरतन ले बरतन में आप चार से पांच इडली निकाल के डालेगा और बड़े से बरतन में जब हम इडली डालते ना तो क्या होता है कि ए बहुत ही जादा इस सौफ्ट रहती है अगर आम इदो सोष से खाते लिए अगर आप इनको वैसे खाते तो भी अच्छी रहती है क्या अगर आ स्वादिस्ट बनाने के लिए जितनी जरूरत है उतनी इडली आप एक बर्तन में निकालेजिए बाकी को बर्तन से ठक के रखतीजिए का खाये जब इस्तेमाल करें और एक बड़ा सा बहु लेजिए तीन चार इडली जितनी खानी हो डालिये उसमें आप सामर डाल के पांच म कैसे लगे कमेंट्स में जरूर बताईए तो